कि यह स्री साम दोस्तों मेरे यूटीब चलने में दोस्ता आप सभी का हर्दिक स्वात करते हैं दोस्तों आज मैं आपको पूरा दिखाने वाले यहां से और कि विवस्ता रहेगी आपको पूरी दिखाने वाला कितना समय लगा है दर्शन करने में आपको पूरा इस वीडियो में देखने को मिलेगा तो वीडियो को आग के दर जरूर देखें चले वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिका वाग्ने करदी अब 1 अज़नगों हिए कि हुआ है है तो दोस्तों देख सकते हैं पेदल यात्री महार के इधर से पता है और इधर से जो यह वो दर्शनों के लिए भीज़ा जाएगा तो पागुन मेले के अंदर जो वो लाखोवी संग्या में बाबा श्राम के भक्त आते तो उनकी जो दर्शनों के लिए देखो यहां पर कि जो हूँ वह वह बल्यों dose वड्य और औस प्लस ही ऐसी में में से हुत हूए जो है वहम बाबा के भक्त जाएंगे आगे की तरफ पूरा से घूंग हूँकेआ का जो लगदा दार ग्राउंड हमें हमां की आपको पूरा दिखाने वाले है तो भीट्यों के आगते तक बने इस प्रकार नाइफ शोगे यह दर से लिए और इस के बाद पर आगे की तरफ आएंगे तो यहां पर यह लाइंस के अंधर आगे जो इस प्रकार कुणकर देख बंव यह बनाए गया है जो काफी और अभी इसका काम चली रहा है तो फ्रेंड देख सकते हैं यहां पर यह जो इसका एंडिंग हो रही है यहां से जाने के बाद जो है वो लगदातार ग्राउंड सामने तरह उतर देखो लगबग 100-200 मेटर के दूरी पर होगा इधर से जो हो सीधा उदर की तरफ जाएंगे वहाँ पर रेलिंग्स बनाए गई है इधर की तरफ से निकालेंगे चलते उदर आपको पूरा दिखाते हैं वहाँ पर काफी ज्यादा बदलाव किया गया दर्शनों की विवस्ता के खास हुआ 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 है तो दोस्तों जो मैंने आपको मंदीर मार्क बताया था लगबग महां से 2-3 किलोमेटर चलने के बाद हम यहां पर आचुके लगदातार ग्राउंड आप देख सकते हैं यहां पर आपको काफी बदलाव देखने को मिलेगा देखो लगदातार ग् हो लें यहां पर और इदर देख सकते हैं वोश्रूम है जैन्स और गर्स बोइस सभी का और आप आगे चलता है आपको आगे का भी दिखाते हैं देखो चलो आप द आख यहां से लाको की संक्यया होग्र पब्लिक आएगी ना अटब भी मतलब आसानी से धर्न कर सकती हैं सिया आपको दिखाता होगा है यहां पर जो यह वो आप जैसे अंदर एंट्री करेंगे तो आप देख सकते हैं कितने अच्छी यहां पर मतलब फेसिलिटीस की गई आपको दिखाते हैं अंदर चल कर देखो तो दोस्तों देख सकते हैं आप लगदातार ग्राउंड के अंदर जो बनाया गया काफी डॉम करता शांदार है मतलब ही देखो आप उपर मतलब इतनी फेसिलिटी और इतनी प्रोटेक्शन के साथ इसको बनाया गया कि मतलब कितनी भी तेज आंदी दूफन बारिश आएगी तब भी बाबाशाम के भक्ते वासानी से दर्शन कर सकते आप उपर दिखाएं जो काफी मतलब लाइटे वाइटे कितनी बड़ी लगी अभी यहां बड़े-बड़े फेन भी लगेंगे और अभी जो वह इस प्रगार के रहेगी आप जब एंट्री करेंगे यहां से जिग चलते हैं और आपको दिखाते हैं पूरा है हमने आपको महां से दिखाई महां से जिग जेक करते हुए मतलब यह पूरा घूमते हो देखो मैं आपको दिखाता हूं यहां से जिए आप यह जो देख रहे हैं यह पूरा लगदातर ग्राउंड का पूरा है देखोई इस प्र यहां पर इस प्रकार की बनाए गई है यहां से आप आएंगे दर्शनों के लिए तो आप देखो अब यहां से जो हम आपको दिखाता हूं चीज बाबा शाम का मंदिर है वह सीधा अब यह सब पूरा पार करने के बाद आप यहां से जाओगे सीधा मंदिर की तरफ जा रहा है यहां जो की नया मारगे वह फागून मेले के लिए बनाएगा है आपको चलिए उधर भी चलके ले दिखाते हैं जैसरी साम दिखाए वह सीधा यहां तक चलकर आएगा मतलब यहां से निकल रहा हो रास्ता उसके बाद जो यहां से बाबा शाम के भक्तों को यहां से बेज़े जाएगा लगबग 200-300 मिटर की दूरी बच जाएगी चले उदर चलते हैं आपको दिखाते हैं बाबा शाम की दर्शन करव वाला है और आपको दिखाते हैं वहां पर भी यहां पर भी रुस्त आपको धिखाते हैं हो श् Yeshua Why साहन है यहां सीधा कि यहां स्रावाग कि यहां पर आंगे जलते आपको पुरी इखाने वाले यहांन पर बड़ी से लगी हुई और पीछे की तरफी जो वो एलेडी में आपको दिखाई है महां से आप देख से पॉब्लिक जो भाभी संख्यां बाबा के भगता रहे हैं और इधर भी चलते हैं आगे आपको दिखाता है दो डेकोरेशन जो किया गया हो खाभी शांदर किया गया है और मांगे दे गाएं देखाता रहा है पूंसे दिखिते हो दूआ हैंगे नहीं है को इसको परसे लेना है जो मुझे खिवा घ्रिक्राइब झाल झाल झाल